नमो बुद्धाय। सभी आदरणीय धम्म उपासक, उपासिका, धम्म बालक, बालिका एवं सभी बुद्ध शासन चैनल के सभी दर्शकों को मैं मेरी मंगल मैत्री प्रदान करता हूँ। आज की धम्म देशना में विशेष गुणों से जो हमारा शरीर बना हुआ है कि अपना शरीर पांच स्कंदों से बना हुआ है। यह पांच स्कंद क्या है और इनका कार्य क्या है, आज हम इस धम्म देशना में जानेंगे। कुछ लोग कहते हैं कि शरीर पंच धातु से बना है। भगवान बुद्ध कहते हैं कि अपने शरीर यह पांच स्कंदों से बना हुआ है। तो इसमें सबसे पहला जो है रूप स्कंद है, दूसरा वेदना स्कंद है, तीसरा संज्ञा स्कंद है, चौथा संस्कार स्कंद है और पांचवा विज्ञान स्कंद है। अभी रूप स्कंद क्या है ये जानिए। अपना शरीर नाम रूप से भी जानते हैं। नाम मात्र से जानने वाला नाम धर्म होता है। जो चीजें स्पर्श कर सकता है तो वह रूप धर्म है। ठंडी से गर्मी से बदलने की स्वभाव जिसमें है वह रूप है। पृथ्वी, आप, अग्नि, वायु, आँख, कान, जीभ, नाक, शरीर, रूप, शब्द, गंध, रस, स्त्री इंद्रिय, पुरुष इंद्रिय, जीवितेंद्रिय, हृदय, आहार, आकाश, विन्नाति, लघुता, मृदुता, कर्मण्य, उपचय, संतति, जड़ता, अनित्यता आदि अनेक धर्म को रूप स्कंद कहलाते हैं। अभी दूसरा जो है वेदना स्कंद। अपने शरीर में वेदना स्कंद क्या है यह जानना जरूरी है।
मन को पता चलना वेदना है, जैसे सुख वेदना, दुख वेदना, अदुखम सुख वेदना, सोमनस्य वेदना, दो मनस्य वेदना, उपेक्षा वेदना, यह सब वेदना स्कंद नाम से जाने जाते हैं। अभी तीसरा जो स्कंद है उसे संज्ञा स्कंद कहते हैं। परिचय पाने के लिए मदद करने वाला लक्षण, परिचय पाए हुए अनेक वस्तु आपके याद में होने के कारण आप फिर से उस वस्तु को पहचान सकते हैं। ऐसी अनंत वस्तु का लक्षण आपके याद में होंगे, उसे संज्ञा स्कंद कहते हैं। अभी चौथा जो है वो है संस्कार स्कंद। अभी संस्कार स्कंद क्या है? काया, वाणी तथा मन, ये तीन द्वार से उत्पन्न होने वाले कुशल या अकुशल चित्त चैतिकों को संस्कार स्कंद कहते हैं। और पांचवा जो है वह है विज्ञान स्कंद। विज्ञान स्कंद क्या है? विज्ञान स्कंद है रूप, शब्द, गंध, रस, स्पर्श, धर्म को लेकर आँख, कान, नाक, जीभ, शरीर, मन, ये छह द्वार के माध्यम से बने हुए चक्षु विज्ञान, स्रोत विज्ञान, घ्राण विज्ञान, जिह्वा विज्ञान, काय विज्ञान, मनोविज्ञान, इस एक से अधिक होने के कारण विज्ञान स्कंद कहलाते हैं। भवतु सब मंगलं रखंतु सब देवता। सबका मंगल हो, सबका कल्याण हो, सभी को सुख, शांति, अच्छा स्वास्थ्य और दीर्घायु प्राप्त हो।